पश्चिम बंगाल और असम विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण की वोटिंग जारी है। शनिवार को बंगाल के तीस विधानसभा सीटों और असम के सैंतालीस विधानसभा सीटों पर सुबह सात बजे से मतदान जारी है। बंगाल में शाम साढ़े छः बजे तक, जबकि असम में शाम छः बजे तक वोटिंग होगी। वोटिंग के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। चुनाव आयोग ने केंद्रीय बलों की तकरीबन छह सौ चौरासी कंपनियों को तैनात किया है। दस हजार दो सौ अट्ठासी पोलिंग स्टेशन के अलावा संवेदनशील और अति संवेदनशील बूथों पर अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। बंगाल में कुल एक सौ इक्यावन उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला आज ईवीएम में कैद हो जाएगा। मतदान के दौरान कोरोना को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की गुजारिश चुनाव आयोग ने की थी, लेकिन ज्यादातर मतदान केंद्रों पर लापरवाही देखने को मिल रही है। तेईस मार्च को बिहार विधानसभा में विपक्षी विधायकों और पुलिस के बीच हुई हाथापाई पर विधानसभा उपाध्यक्ष महेश्वर हजारी ने चिंता जाहिर की। उन्होंने कहा कि देश की आज़ादी के बाद से सदन में ऐसी शर्मनाक घटना पहली बार देखने को मिली है। यह सदन की गरिमा पर चोट है। उनके मुताबिक वे जल्द ही सदन के सभी माननीय सदस्यों के लिए एक सेमिनार का आयोजन करेंगे, जिसमें सभी नए विधायकों को सदन की गरिमा से रूबरू कराया जाएगा।
आज़ादी के बाद आज तक चूँकि हम लोग तो तीसरा पीढ़ी राजनीति के हैं, हम लोग बच्चा से ही विधानसभा में जाया करते थे, देखने का काम करते थे। तो इस तरह की घटना आज तक इतिहास में कभी नहीं हुआ था। आसन को बंधक बना लेना, कुर्सी तोड़ना, टेबल तोड़ना और अश्लील शब्दों का इस्तेमाल करना, गाली गलौज करना, तो।
शहरों के तर्ज पर गांवों में भी सुरक्षा को पुख्ता बनाने की तैयारी राज्य सरकार ने शुरू कर दी है। सरकार ने फैसला लिया है कि शहरों की तरह ग्रामीण इलाकों में सुरक्षा व्यवस्था बेहतर करने के लिए सभी गांव और पंचायत में सीसीटीवी लगाई जाएगी। इसके साथ ही राज्य की तिरासी सौ यानी आठ हजार तीन सौ पंचायतों के सौरदीकरण का काम जल्द शुरू होगा। बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले एक बार फिर बेकाबू होने लगे हैं। वैसे प्रशासन के निर्देश पर जांच में तेजी लाई गई है, लेकिन लगातार दूसरे दिन भी बिहार में 200 से अधिक कोरोना के नए मरीज मिलने से स्वास्थ्य विभाग की परेशानी भी पर बल पड़ गया है। गुरुवार को दो सौ अंठावन कोरोना संक्रमित पाए गए थे। वहीं शुक्रवार को बत्तीस जिलों में 211 नए मरीज मिले, जिनमें सबसे अधिक अड़सठ संक्रमित PATNA में मिले हैं। इनमें दो डॉक्टर भी शामिल हैं।
देश में कोरोना की वापसी को देखते हुए सतर्कता जारी है। राज्य में लगातार कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ी है, लेकिन हालात अभी भी नियंत्रण में है। इसको देखते हुए केंद्र सरकार ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है। नई गाइडलाइन के मुताबिक कंटेनमेंट जोन के अंदर हाउस टू हाउस सर्विलांस और आरटी पीसीआर टेस्ट के आंकड़े बढ़ाने के साथ नए मरीजों के सामने आने के बाद संबंधित व्यक्ति को तुरंत आइसोलेट करने या क्वारंटाइन करने को कहा गया है। जिन इलाकों में कोरोना के अधिक मामले आएंगे वहां असरदार तरीके से कंटेनमेंट जोन बनाना होगा। केंद्र की यह नई गाइडलाइन बिहार में एक अप्रैल से लागू किया जाएगा।